भारत के लिए एक बड़ी उपलब्धि, क्या उपलब्धि? कि अंतर्राष्ट्रीय रूप से हमारा जो rupay card है और हमारी UPI, उन दोनों की स्वीकृति यूरोप में मिलना शुरू हो गई है। क्या है जानकारी, आइए मैं आपके साथ चर्चा करता हूं। UPI और रुपए का भुगतान करने वाला पहला यूरोपीय देश बन गया है फ्रांस। यह न्यूज आपको नहीं समझ में आएगी क्योंकि इसका महत्व आपको इसलिए नहीं पता कि आपको लगता है, क्या ही बात है, मतलब rupay card मेरे जेब में भी रखा है, उससे क्या ही फर्क पड़ जाएगा। चलिए मैं आपको बताता हूं। आप में से अधिकांश लोगों ने अपने मोबाइल, अपने पर्स में रखे हुए कार्ड को कभी ना कभी तो देखा होगा। ATM card, debit card, credit card, जिसको भी आप जिस नाम से जाने। अगर आपने कार्ड को कभी गौर से देखा हो तो उसके ऊपर लिखा होता है Maestro card, master card, Visa card, लेकिन आजकल आपको दिखने लग गया rupay card. ये क्या है, ये कार्ड होता क्या है, मतलब ये मास्टर, मैस्ट्रो, वीजा, रुपे है क्या? पहले मैं इसके बारे में आपको बेसिक चर्चा करता हूं, फिर आगे बढ़ूंगा। मेरे प्यारे साथियों, मास्टर, मैस्ट्रो, वीजा ये सभी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। सर्विस प्रोवाइडर्स मतलब बैंक मान लीजिए एसबीआई है, यूज करने वाले आप हैं, लेकिन जिस कार्ड से आप इस सर्विस का उपयोग ले रहे हैं वो मास्टर, मैस्ट्रो और वीजा है। सर वो ऐसी क्या सर्विस देते हैं जो बैंक नहीं दे सकती? ये लोग यूनिफाइड तरीके से ये सर्विस देते हैं कि आपका कोई सा भी बैंक हो, कोई सा भी एटीएम हो, उन सबका डेटा मेंटेन करके चलते हैं। ध्यान से सुनिएगा, मजाक नहीं है। आपका मास्टर कार्ड है, आप एसबीआई के एटीएम से पैसे निकाल रहे थे, लेकिन मन किया यस बैंक के एटीएम से निकालने का, आपने निकाल लिया। कैसे संभव हुआ? आप जब एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसा ट्रांसफर करते हैं, टाइम लगता है, पूरी पूरी देर तक विंडो पे खड़ा रहना पड़ता है, कई बार एनईएफटी होने में समय लग जाता है। लेकिन आप उस एटीएम कार्ड में सोचिए, अकाउंट में पैसा कहां पर है? एसबीआई में। निकाल कहां से रहे हो? यस बैंक से। और तो और तीन बार का ट्रांजैक्शन फ्री है। नहीं आई बात समझ में? एटीएम कार्ड से जिस अकाउंट में आपके पैसा है वो दूसरी बैंक के अकाउंट से कैसे निकाल ले रहे हो? उसमें पैसा तो दूसरी बैंक ने डाला है। इसका मतलब क्या हुआ? आपने यस बैंक से जब पैसा निकाला तो एसबीआई ने यस बैंक को पैसा ट्रांसफर भी किया। समझ रहे हो? जब यस बैंक को पैसा ट्रांसफर हुआ और आपको तुरंत मिल गया, मैं कैसे विश्वास कर लूं इस बात के ऊपर कि ये फर्जी ट्रांजैक्शन नहीं है?
फर्जी भी तो हो सकता है। कल को यस बैंक ये कहे एचडी उससे एसबीआई से, साहब आपके एक क्लाइंट ने मेरे यहां से दस करोड़ रुपए निकाले। एसबीआई कहे मैं नहीं मानता, तूने जबरदस्ती दे दी होंगे, मेरे को क्या पता। बोले सर मैं फर्जीवाड़े की बात नहीं कर रहा, मास्टर कार्ड वालों से पूछ लो। बोले ये कौन है? बोले ये वो व्यक्ति है जो ये गारंटी देता है। क्या गारंटी देता है? कि यदि मेरा कार्ड किसी ने उपयोग में लिया है तो वो फर्जी नहीं हो सकता। अब आई बात समझ में? अगर आपको थॉट के अंदर क्लैरिटी आ रही हो तब तो आप इस बात का महत्व समझ पाएंगे। यानी इन कंपनियों ने इतनी जबरदस्त अपनी पकड़ बना ली कि आप दुनिया का कोई भी ट्रांजैक्शन, अच्छा चलो और बताता हूं मैं आपको, आजकल तो ये सुविधाएं भी दी जा रही हैं, आप एसबीआई का या एचडीएफसी का कार्ड लेकर बाहर घूमने चले जाओ, विदेश में घूमने चले जाओ और उन कार्ड से विदेशी मुद्रा निकाल लो, इंडियन मुद्रा ही नहीं विदेशी मुद्रा। आप मान लीजिए कहीं विदेश गए घूमने, वहां डॉलर की जरूरत पड़ गई, निकाल लो, आप अपनी बैंक से परमिशन ले लो बस कि ऐसा अलाउ कर दे वो। मतलब समझ गए? इतनी गारंटी देती है कंपनी। बहुत बड़ी बात हो गई। कौन सी? उस कंपनी जो ये गारंटी दे रही है कि मेरा क्लाइंट फेक नहीं है। और अगर आपको यह बात समझ में आ गई तो अब आपको इस बात पर भी गर्व होना चाहिए कि अभी तक भारत की कोई खुद की पर्सनल कंपनी ऐसी नहीं थी जो अंतरराष्ट्रीय रूप से इतने बड़े ट्रांजैक्शंस का डेटा खुद के पास होल्ड कर सके। मेरे प्यारे साथियों, मास्टर, मैस्ट्रो, वीजा तीनों में से एक भी भारतीय कंपनी नहीं है, लेकिन भारत में लगभग 80 करोड़ से ऊपर एटीएम कार्ड धारक हैं। उसके बावजूद भी हमारे डेटा को रखने के लिए सारी जिम्मेदारी विदेशी कंपनियों के पास थी। उन्हें यह सब पता था, और तो और वो इस सुविधा को फ्री में नहीं देते, वो पर ट्रांजैक्शन बैंक से पैसे लेते थे कि भाई इतना पैसा हमें चाहिए, और यही कारण है कि वो बिलियंस में खेलते थे। भारत सरकार को यह सारा गेम समझ में आ गया और नेशनल पेमेंट जो एनपीसीआई है हमारा, उसके माध्यम से भारत सरकार ने लॉन्च कर दिया रुपे। रुपे अब यह भारत की वो सरकारी कंपनी बन गई जिसने भारतीय बैंकों में जो ट्रांजैक्शन हो रहा है उसे rupay card के माध्यम से करने की परमिशन दे दी। अर्थात यदि मैं अपनी किसी बैंक से दूसरी बैंक से पैसे निकालता हूं, मेरा एटीएम कार्ड रुपे का है, वो गारंटर अब रुपे है जो ये कहता है कि पीएनबी का पैसा एक्सिस से निकालिए, चाहे आईसीआईसीआई से निकालिए, चाहे एचडीएफसी से निकालिए, अलाउड है। वो बैंक की परमिशन देने वाला कौन बन गया? rupay card बन गया। अब rupay card को जो सबसे बड़ी उपलब्धि प्राप्त हुई है वो ये है कि यूरोपियन देशों में फ्रांस भी वो देश बन गया है जो rupay card स्वीकार करेगा, और साथ में जो unified interface है ना हमारा UPI, उसको भी स्वीकार करेगा। यानी आप UPI पेमेंट भी फ्रांस में कर सकते हैं। है इंटरेस्टिंग बात। और अगर आपको यह बात समझ में आ गई हो तो इस बात को जल्दी से शेयर कर दीजिए सभी साथियों के साथ में, जितना भी ज्यादा हो सके इस जानकारी को शेयर करिए, काफी इंपॉर्टेंट जानकारी है ये, ठीक है ना। चलिए तो इस जानकारी के अंदर थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं। आज ये अटक रहा है स्विचर भाई।
अब हम सुनते हैं कि भाई UPI या भीम UPI जो हमारा है उसको सबसे पहले भारत के बाहर स्वीकार करने वाला देश कौन था? तो आंसर है भूटान, जो पहला देश था जिसने unified payment interface को भारत के बाहर स्वीकार किया था, वो भूटान था। इसके बाद फ्रांस जो है वो पहला यूरोपियन देश बन गया है जो हमारा unified payment interface स्वीकार कर रहा है। अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कहने का मतलब ये हुआ कि UPI और rupay card जो है अब फ्रांस में भी एक्सेप्ट किए जाएंगे, यानी rupay card से आप वहां पर भी पेमेंट कर पाएंगे, ठीक है ना। उम्मीद है कि यह बात आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई हो। इसी के साथ साथ हमारे इस unified payment interface को एक उपलब्धि आज और हासिल हुई, और वो क्या है कि आप अपने क्रेडिट कार्ड के बिल भी अब UPI से पे कर पाएंगे। हालांकि ये आपके लिए इतने महत्व की नहीं हो सकती क्योंकि विद्यार्थी वर्ग सामान्यतः क्रेडिट कार्ड यूज नहीं करता है, लेकिन अगर आपको यह जानकारी महत्व की लगे तो आप इसे भी ले सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए उम्मीद है आपको ये जानकारी प्रॉपर तरीके से समझ में आ गई हो। बाकी जानकारी आप लोग, मैंने डेटा में काफी सारी जानकारियां यहां दे दी हैं, आप उसे प्राप्त कीजिए। यदि आप चाहते हैं मेरे साथ जुड़कर Unacademy पर पढ़ना, मेरी फ्री स्पेशल क्लासेस या पेड कोर्सेज में टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त करना, तो use my referral code Ankit ten to avail ten percent discount on all type of subscriptions. ठीक इसी प्रकार से आप लोगों के लिए इस रविवार से नेक्स्ट रविवार that is of twenty sixth of June आपके लिए एक टेस्ट रखा गया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। ये एक फ्री टेस्ट है एसएससी कैटेगरी में, आप इसे जाके ज्वाइन करें और आप यहां पर महत्वपूर्ण तरीके से पार्टिसिपेट करते हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हुए रैंक्स के साथ साथ गिफ्ट भी अचीव कर सकते हैं। Unacademy पर अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो हाँ, सुबह के लिए ध्यान रखिएगा, सुबह हमारी स्पेशल क्लास चल रही है साढ़े सात बजे, आप उसमें प्रेजेंट हो। यूपीएससी कैटेगरी के अंदर अगर आप तैयारी करते हैं तो Unacademy पर इस समय Unacademy लाइट में आप लोगों को प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुत ही शानदार प्रकार के, सोचिए पचपन हजार से ज्यादा बच्चे हमारे Unacademy लाइट पर जुड़े हुए हैं। प्रोडक्ट की आप उप, उप, उपयोगिता इससे समझ सकते हैं, ठीक है ना। ये टेस्ट सीरीज है, पेड टेस्ट सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसमें आपको बेस्ट एडुकेटर्स के द्वारा तैयार की हुई कंटेंट मिलती है, आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। इसके अलावा Unacademy के प्रीलिम्स और सीसेट को आप टारगेट करके पढ़ सकते हैं। Unacademy के कोर्सेज में रेज ए हैंड फीचर है, यदि आप टीचर से डाउट पूछना चाहते हैं तो आप डाउट पूछ सकते हैं। प्लस कोर्सेज में हमारे साथ आपको जो कंटेंट दिया जाता है उसमें प्रॉपर तरीके से पीडीएफ प्राप्त होती है। पीडीएफ के साथ साथ आपको पूरा टेस्ट Analysis होता है, टीचर से बात करने का मौका मिलता है। हमारे आइकॉनिक कोर्सेज के अंदर आप टीचर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं, सारा कंटेंट पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं। ये हमारे subscription का एक और टाइप है जिसे आप आइकॉनिक के नाम से जानते हैं। एसएससी कैटेगरी के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं। मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है एसएससी के अंदर, यदि आप उसे ज्वाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।